नमस्कार दोस्तों, RPSC ASPIRANTS में आप सभी का स्वागत है। और अपन Embryology पढ़ रहे थे। Embryology में हमने नया टॉपिक स्टार्ट कर दिया था, extra embryonic membrane. Extra embryonic membrane वाला ये जो टॉपिक है ये 12th वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, M.sc वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के अकॉर्डिंग अपन इसको पढ़ रहे हैं। ठीक है, एक ओवरव्यू हमने देख लिया था एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन का, साथ में ही हमने इसके डायग्राम को भी डिस्कस कर लिया था। आज हम एक एक एक्स्ट्रा embryonic membrane के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखो योक सैक। सर्वप्रथम बनने वाले एक्स्ट्रा embryonic membrane है वो कौन सी है? वो योक सैक ही है। कहने का मतलब है कि एम्ब्रियो में सबसे पहले जो एक्स्ट्रा embryonic membrane का डेवलप होता है वो कौन सी है? योक सैक है। एम्ब्रियो के मिडगट भाग से एक स्प्लेंचोप्लूर निकलता है, यानी एम्ब्रियो के मध्य भाग से क्या निकलता है? स्प्लेंचोप्लूर निकलता है। ठीक है, ये स्प्लेंचोप्लूर एम्ब्रियो की अधर सतह पर उपस्थित योक को चारों ओर से घेर लेता है। कौन घेरता है? स्प्लेंचोप्लूर घेरता है। किसको घेरता है? योक को घेरता है। और किसका निर्माण करता है? योक सैक का निर्माण करता है। ठीक है, और देखो इसको समझो, यहाँ पर ये क्या है? एम्ब्रियो है। और एम्ब्रियो की वेंट्रल यानी अधर सतह पर आपको पता है क्या प्रेजेंट है? योक प्रेजेंट है। और एम्ब्रियो के मिडगट भाग से क्या निकलता है? एक इस तरीके से स्प्लेंचोप्लूर निकलता है। और आपको पता है ये स्प्लेंचोप्लूर इसने योक को घेर रखा है और किसका निर्माण करता है? योक सैक का निर्माण करता है। ठीक है, और आपको पता है योक सैक में एंडोडर्म भाग लेती है, तो आपको पता है ये क्या है? एंडोडर्म है। और मीजोडर्म स्प्लेंचोप्लूरिक भाग लेती है, तो ये कौन सी है? ये मीजोडर्म स्प्लेंचोप्लूरिक है। साथ में ही आपको ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ से एक सोमेटोप्लूर इस तरीके से निकलता है। ठीक है, ये सोमेटोप्लूर मीजोडर्म है, यानी सोमेटोप्लूरिक मीजोडर्म और स्प्लेंचोप्लूरिक मीजोडर्म दोनों फ्यूज्ड होकर के एंडोडर्म के साथ में जुड़ करके किसका निर्माण करती है? योक सैक का निर्माण करती है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर ये एंडोडर्म है और इसके साथ में स्प्लेंचोप्लूरिक मीजोडर्म वाला पार्ट भी भाग लेगा। साथ में ही आपको प्लस करके यहाँ पर नोट कर लेना है। ठीक है, क्या करना है? सोमेटोप्लूरिक मीजोडर्म, कौन सी? सोमेटोप्लूरिक मीजोडर्म भी भाग लेती है और किसका निर्माण करती है? योक सैक का निर्माण करते हैं। तो ये था योक सैक। और अब योक सैक के फंक्शन देखो, कार्य देखो क्या क्या है। आप सबको पता है कि एम्ब्रियो का रिजर्व फूड कौन है? योक है। ठीक है, एम्ब्रियो का रिजर्व फूड कौन है? योक है।
एम्ब्रियो को एनर्जी भी प्रोवाइड करता है। भाई योक सैक है वो एनर्जी भी प्रोवाइड करेगा, क्योंकि भाई एम्ब्रियो का क्या है, रिजर्व फूड है, ठीक है। योक सैक है chorion के साथ मिलकर के एक प्लेसेंटा का निर्माण करता है और उसका नाम है chorion विटेलाइन प्लेसेंटा। मैं यूँ भी कह सकती हूँ कि chorion विटेलाइन प्लेसेंटा में दो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन भाग लेती हैं, कौन कौन सी, योक सैक और chorion, ठीक है। योक सैक डाइजेस्टिव एंजाइम का स्राव करती है, यानी जो योक सैक है वो डाइजेस्टिव एंजाइम यानी प्रोटियोलाइटिक एंजाइम का सिक्रेशन करती है। और ये जो एंजाइम है ये योक सैक का क्या कर देते हैं, पाचन कर देते हैं, ठीक है। और योक सैक अंत में एम्ब्रियो के द्वारा अब्जॉर्ब कर लिया जाता है या फिर अवशोषित कर लिया जाता है, ठीक है। तो ये थे योक सैक और योक सैक के फंक्शन, आपको अच्छी तरीके से बता दिए हैं, ठीक है। और अगली देखो एक्स्ट्रा embryonic membrane, chorion और Amnion. इंक्यूबेशन के 30 घंटे बाद एम्ब्रियो से क्या निकलता है, एक सोमेटोप्लूर निकल करके किसका निर्माण करता है, chorion और Amnion का निर्माण करता है। इंक्यूबेशन को हिंदी में अपन क्या बोलेंगे, उष्मायन बोलेंगे, ठीक है। तो 30 घंटे बाद क्या निकलता है, एक सोमेटोप्लूर निकल करके किसका निर्माण करता है, chorion और Amnion का निर्माण करता है। डायग्राम में देखो यहाँ पर आपको नजर आ रहा है, ये निकला है यहाँ से ऐसे इंक्यूबेशन के 30 घंटे बाद एक सोमेटोप्लूर निकलता है, ये है सोमेटोप्लूर। ये मिलकर के किसका निर्माण करता है, ये मिलकर के chorion का निर्माण करता है। और chorion आपको पता है कि एम्ब्रियो की सबसे बाहर की लेयर होती है, आउटर मोस्ट लेयर होती है, ठीक है। और Amnion है, ये Amnion है और ये एम्ब्रियो की इनर मोस्ट लेयर होती है। तो इस तरीके से किसका निर्माण होता है, chorion और Amnion का निर्माण होता है। chorion और Amnion का निर्माण साथ-साथ होता है, ठीक है। अब देखो chorion है ये outer most extra embryonic membrane है, जबकि Amnion है ये इनर मोस्ट लेयर है किसकी, एम्ब्रियो की। आपको पता है ये क्या था, एम्ब्रियो था, ठीक है, ये एम्ब्रियो था और यहाँ पर ये Amnion पाई जाती है और इस तरीके से chorion पाया जाता है। जो chorion है ये आउटर मोस्ट लेयर है एम्ब्रियो की और ये क्या है, इनर मोस्ट लेयर है, ठीक है। Amnion व chorion का निर्माण है वो क्या होता है, साथ-साथ होता है, ठीक है। Amnion है वो एम्ब्रियो को चारों ओर से घेर लेती है और Amnion व एम्ब्रियो के मध्य कैविटी पाई जाती है जिसमें एक फ्लूइड भरा हुआ होता है। कौन सा, एमनियोटिक फ्लूइड भरा हुआ होता है। ये एमनियोटिक फ्लूइड एम्ब्रियो के लिए आर्टिफिशियल स्विमिंग पूल होता है और ये क्या करता है, एम्ब्रियो को सूखने से बचाता है। देखो इसको समझो, ये क्या है, एक एम्ब्रियो है, ठीक है। एम्ब्रियो के ऊपर ही क्या पाई जाती है? एमनियोटिक कैविटी पाई जाती है। ये क्या है? एमनियोटिक कैविटी है और इस एमनियोटिक कैविटी में एमनियोटिक फ्लूइड भरा हुआ होता है। ये जो एमनियोटिक फ्लूइड है इस तरीके से यहाँ पर भरा हुआ होता है। ये जो एमनियोटिक फ्लूइड है ये आर्टिफिशियल स्विमिंग पूल का क्या करता है? काम करता है और साथ में ही एम्ब्रियो को सूखने से बचाने का काम करता है, ठीक है। तो ये था एमनियोन और chorion के बारे में। अब आगे देखो एमनियोसेंटेसिस। ये एमनियोसेंटेसिस क्या है? इसको हिंदी में बोलेंगे उल्ववेदन। क्या बोलेंगे? उल्ववेदन। ये उल्ववेदन क्या होता है देखो, इसमें होता क्या है कि एम्ब्रियोनिक स्टेज में सीरिंज की सहायता से एमनियोटिक फ्लूइड निकाल करके उसमें बार बॉडी और जेनेटिक डिसऑर्डर, जेनेटिक डिसऑर्डर जैसे कि क्लाइनफेल्टर हो गया, टर्नर, टर्नर सिंड्रोम हो गया, डाउन सिंड्रोम हो गया, इनका पता लगा सकते हैं। किसमें? एमनियोसेंटेसिस में। आपको पता है ये क्या है? एम्ब्रियो है और एम्ब्रियो के ऊपर एमनियोन पाई जाती है और ये क्या है? एमनियोटिक कैविटी है। और आप सबको पता है कि एमनियोटिक कैविटी में क्या भरा हुआ होता है? एमनियोटिक फ्लूइड भरा हुआ होता है। तो इस एमनियोटिक फ्लूइड को सीरिंज में भर करके और उसमें से जो बार बॉडी होती है और कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर का अपन क्या कर सकते हैं? पता लगा सकते हैं। तो वो वाली प्रोसेस कौन सी है? एमनियोसेंटेसिस है। और ये सारी चीज़ें अपन जैसे Klinefelter, Turner syndrome, Down syndrome, ये सारी चीज़ें हम जेनेटिक्स जब पढ़ेंगे तब डिस्कस करेंगे और Embryology के बाद में हम जेनेटिक्स को ही स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब चलो आगे। अब फंक्शन ऑफ chorion, chorion के कार्य क्या क्या हैं देखो। chorion है ये एम्ब्रियो का बाह्यतम सुरक्षात्मक कवच है या फिर आवरण है। आप सबको पता है ये क्या है? एम्ब्रियो है और एम्ब्रियो के ऊपर यहाँ पर एमनियोन और एमनियोन के ऊपर यहाँ पर क्या पाई जाती है? chorion पाई जाती है, ठीक है। तो आउटर मोस्ट लेयर है और एम्ब्रियो का सबसे, अ, सुरक्षात्मक कवच भी कौन है? chorion है, ठीक है। chorion है ये रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, ठीक है। chorion yolk sac के साथ मिलकर के एक प्लेसेंटा का निर्माण करती है, उसका नाम क्या है? chorion, कोरियोविटेलाइन प्लेसेंटा, ठीक है। और Allantois के साथ मिलकर भी प्लेसेंटा बनाती है, वो कौन सा है? कोरियो एलेंटोइक प्लेसेंटा, ठीक है। और इनके बारे में डिटेल से मैंने आपको प्लेसेंटा के जब टाइप्स पढ़े थे तब बताया था, ठीक है। तो ये फंक्शन थे किसके? chorion के।
अब हम फंक्शन पढ़ेंगे AMNION के। AMNION है ये एम्ब्रियो को भारी आघातों से सुरक्षा प्रदान करती है। भाई एम्ब्रियो के ऊपर जस्ट कौन सा कवच पाया जाता है, यानी जो आवरण पाया जाता है वो AMNION का ही होता है। बाहर से ऐसे कुछ आघात लगते हैं तो ये जो AMNION है ये क्या करता है, एम्ब्रियो को सुरक्षा प्रदान करता है। यानी जैसे रगड़ लगती है ना बाहर से, जैसे कोई चोट लगे तो उसको रगड़ से बचाने का काम कौन करता है, AMNION करता है। ठीक है, AMNION व एम्ब्रियो के मध्य एमनियोटिक फ्लूइड पाया जाता है। यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ पर एमनियोटिक फ्लूइड पाया जाता है। ये एमनियोटिक कैविटी है और इसके अंतर्गत भरा हुआ होता है एमनियोटिक फ्लूइड। और ये एमनियोटिक फ्लूइड एम्ब्रियो को सूखने से बचाता है, ड्राई होने से बचाता है। कौन? एमनियोटिक फ्लूइड। और कहाँ भरा हुआ होता है? एमनियोटिक कैविटी के अंतर्गत भरा हुआ होता है। और ये जो एमनियोटिक फ्लूइड है ये एम्ब्रियो के लिए आर्टिफिशियल स्विमिंग पूल के रूप में काम करता है। तो ये थे AMNION के फंक्शन। अब Allantois, Allantois क्या है? देखो, इंक्यूबेशन के थर्ड डे, इंक्यूबेशन यानी उष्मायन, उष्मायन के तीसरे दिन हिंडगट से एक स्प्लेंचोप्लूर निकलता है और ये बैग लाइक स्ट्रक्चर बनाता है और इसे क्या कहते हैं? Allantois कहते हैं। देखो समझो इसको, आप सबको पता है ये क्या है, एम्ब्रियो है। और एम्ब्रियो के हिंडगट यानी हिंडगट का मतलब यानी एम्ब्रियो के पश्चे भाग से यानी पश्चांतर भाग से क्या निकलता है, एक इस तरीके से स्प्लेंचोप्लूर निकलता है, आपको पता है। ठीक है, और ये एक बैग लाइक स्ट्रक्चर बनाता है इस तरीके से, और इसी को अपन क्या कहते हैं, Allantois कहते हैं। ठीक है, Allantois के कार्य क्या क्या हैं देखो, एम्ब्रियो के नाइट्रोजनी अवशिष्ट पदार्थों को एम्ब्रियो की बॉडी से बाहर निकालता है। कौन निकालता है? Allantois निकालता है। Allantois क्या करता है कि एम्ब्रियो में जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है उसके बाद में जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट बचता है उस एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को बॉडी से बाहर निकालने का काम कौन करता है? Allantois करता है। ठीक है, कौन करता है? Allantois करता है। ये Allantois एम्ब्रियो का एक यूरिनरी ब्लैडर होता है। यूरिनरी ब्लैडर यानी मूत्राशय के रूप में काम करता है। कौन? Allantois करता है। ठीक है, जो एक्सक्रीशन के रूप में वर्क करता है। chorion के साथ मिलकर के रेस्पायरेशन में भी हेल्प करता है Allantois. Allantois है वो एल्बुमिन का अवशोषण करता है और आप सबको पता है कि जो एल्बुमिन है ये एक तरीके की क्या है, प्रोटीन है। इसका अवशोषण कौन करता है? Allantois करता है। Allantois chorion के साथ मिलकर के कोरियो एलेंटोइक प्लेसेंटा का निर्माण करती है। तो ये थी आज अपनी एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन, और कितनी है? चार हैं।
पहली कौन सी थी? यॉक सैक थी, दूसरी chorion, तीसरी एमनियन और चौथी कौन सी है? Allantois. इनके डायग्राम भी हमने देख ली, इनकी थ्योरी वाले पार्ट को भी अच्छी तरीके से डिस्कस हमने कर लिया। तो आज इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।